Namaskar doston, स्वागत है आपका हमारे channel Raushan Raj online tips में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार सरकार की तरफ से जारी की गई एक बड़ी अपडेट के बारे में। दोस्तों, बिहार सरकार की ओर से एक बड़ी घोषणा की गई है कि जिन जिलों में सूखाग्रस्त हुई है उन जिलों के सभी परिवारों को पैंतीस पैंतीस सौ रुपया तत्काल सहायता राशि दिया जाएगा, यानी कि विशेष सहायता योजना लागू किया गया है। इस योजना के अंतर्गत उन सभी जिलों के सभी गांवों में जितने भी परिवार हैं उन सभी परिवार को पैंतीस सौ रुपया की सहायता राशि सरकार की तरफ से दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपका भी जिला यहाँ पर सूखाग्रस्त घोषित हुआ है तो ऐसे में आपको भी यहाँ पर पैंतीस सौ रुपया प्रति परिवार के दर से सभी परिवार को दिया जाएगा। तो किस तरह से यहाँ पर पैसा मिलने वाला है, किस तरह से आप लोग का आवेदन लिया जाएगा और किस तरीके से आप लोगों को आवेदन करना है, कैसे आप लोगों का पैसा मिलेगा, सारा जानकारी इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, आपके सामने एक पेपर कटिंग है और इसमें सरकार की इस योजना को दर्शाया गया है। यहाँ पर ग्यारह जिलों के अठहत्तर सौ इकतालीस गाँव में सूखाग्रस्त घोषित किया गया है और उन सभी प्रभावित परिवारों को पैंतीस सौ रुपया की विशेष सहायता राशि दिया जाएगा और ये आपको तत्काल सहायता राशि मिलने वाला है। और सुखाड़ का अनुदान जो मिलने वाला है वो आपको अलग से मिलने वाला है। यहाँ पर उन सभी सूखाग्रस्त अठहत्तर सौ इकतालीस गांव का सर्वे कर लिया गया है। इन्हीं अठहत्तर सौ इकतालीस गांव में आप लोगों को यह राशि मिलने वाली है। तो इस सहायता राशि को लेने के लिए आपको ऑफलाइन आवेदन करना है। जिस गांव में आप लोगों का सूखाग्रस्त हुआ है उन गांव में सर्वे करके लिस्ट बनेगा और उन लोगों की ओर से आपका डॉक्यूमेंट लिया जाएगा। आधार कार्ड, बैंक पासबुक और किसान रजिस्ट्रेशन सब कुछ यहाँ पर लिया जाएगा और उसके बाद आवेदन प्रखंड स्तर से कर लिया जाएगा। तो आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन नहीं करना है। अपना डॉक्यूमेंट को अपने गांव के वार्ड सदस्य या मुखिया या कृषि सलाहकार को देने होंगे। वो आप लोगों का आवेदन अपने स्तर से कर देंगे। यह योजना बिल्कुल नया योजना है दोस्तों, जो कि सरकार की ओर से विशेष सहायता राशि मिलने वाली है। और जैसे ही कुछ अपडेट आएगी ऑनलाइन लिस्ट चेक करने की तो आप लोगों को तुरंत जानकारी दे दूंगा। फिलहाल इसी तरीके से आप लोगों को आवेदन हो, होने वाला है। इसमें जिन ग्यारह जिलों के क्षेत्र सूखाग्रस्त हुए हैं उन सभी जिलों का नाम दिया गया है। यहाँ पे जिन जिलों के गांव सूखाग्रस्त हुए हैं उनमें जहानाबाद, गया, औरंगाबाद, शेखपुरा, नवादा, मुंगेर, लखीसराय, भागलपुर, बांका, जमुई और नालंदा शामिल है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं सूखाग्रस्त क्षेत्र घोषित करने की दो बड़ी वजह भी बताया गया है, क्योंकि तीस प्रतिशत से अधिक की बारिश में कमी दर्ज की गई इन सभी क्षेत्रों में और तीस प्रतिशत से अधिक रकबा में नहीं लग पाई फसल, इन कारण से ये जो है सहायता राशि जो है दिया जा रहा है। यहाँ पे आप ये भी देख रहे हैं कि बाढ़ प्रभावित को भी मिलेगी ये सहायता राशि। कैबिनेट ने यह भी फैसला किया है कि अक्टूबर माह में हुई अधिक बारिश और विभिन्न जगहों पर आई बाढ़ में प्रभावित फसल को लेकर भी किसानों को सहायता दी जाएगी। इसके लिए जल्द ही सर्वेक्षण शुरू होगा और सर्वेक्षण के बाद प्रभावित परिवारों को कृषि इनपुट अनुदान दिया जाएगा। सर्वेक्षण के बाद सहायता राशि दी जाएगी। कुल मिलाकर यहाँ पर हम जूम करके ये भी दिखा दे रहे हैं, नीचे आप देख रहे हैं पटना सूखाग्रस्त गांव के हर परिवार को विशेष सहायता के रूप में राज्य सरकार की ओर से पैंतीस पैंतीस सौ रुपया दिए जाएंगे, जो कि उस उन सभी गांव को चिन्हित कर लिए गए हैं। और साथ में दोस्तों ये भी यहाँ पे दिखाया गया है, आप देख रहे हैं जिन किसानों को डीजल का अनुदान का पेमेंट पैसा अभी तक नहीं मिला है उन लोगों के लिए भी बड़ी राहत दिया गया है, जो कि 100 करोड़ रुपए डीजल अनुदान के लिए मंजूरी मिल गई है और आप लोगों को जल्द ही ये पेमेंट दिया जाएगा, ये पैसा डीजल अनुदान को दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आपके मन में अभी भी कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।